Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको chemical industries में जो जो इक्विपमेंट यूज़ होते हैं उसको मैकेनिकल मेंटेनेंस के रिलेटेड कौन कौन से इंटरव्यू क्वेश्चन हो सकते हैं उसके बारे में बताऊंगा। आप देखते हो, जानते हो कि कोई भी chemical industries है तो उसमें काफ़ी सारा जो इक्विपमेंट है वो सेम रहेगा, जैसे कि पंप है, Reactor है, टैंक है, cooling tower है। तो ये सब इक्विपमेंट तो हर chemical industries में होना ही है। तो उसके लिए क्या-क्या उसका टाइप्स रहता है और उसके रिलेटेड कौन-कौन से इंटरव्यू क्वेश्चन रहते हैं उसके बारे में आप मैं बताऊंगा। ये जो इक्विपमेंट है उसको हम कौन से स्टैंडर्ड के हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हैं और अगर आपको कुछ मंगवाना है मेंटेनेंस में तो कैसे मंगा सकते हैं, उसके लिए ये इंटरव्यू क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और जो जो नए इंजीनियर है, जो बिगिनर्स है, उसके लिए ये भी अच्छा रहेगा। तो अगर आप कोई भी chemical industries में जाओगे तो ये एक पंप है, पंप है जो कॉमन रहेगा। पंप का यूज़ क्या होता है कि जो कोई भी मटेरियल है उसको कोई भी इक्विपमेंट या टैंक से कोई Reactor में ट्रांसफ़र करने के लिए पंप यूज़ होता है। तो पंप में आते हैं तो पंप का टाइप्स क्या होता है, तो का, काफ़ी अलग अलग टाइप के pumps रहते हैं, जैसे कि centrifugal, positive displacement, screw type, gear type pump रहता है और उसका अरेंजमेंट भी अलग रहता है, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, वो सब अरेंजमेंट रहता है। दूसरा क्या है कि उसका एमओसी भी अलग रहता है, जैसे कि एमएस का, एसएस का पंप का डिज़ाइन रहता है, हेड फ्लो, स्पेसिफिक ग्रेविटी, वो सब डिज़ाइन रहता है, उसका इम्पेलर अलग रहता है। दूसरा पंप में मोटर कनेक्शन भी अलग अलग टाइप के रहते हैं, जैसे कि coupling, belt pulley, magnet type. तो ये सब पंप के इंटरव्यू क्वेश्चन है, इसको आप डिटेल में, हर टॉपिक को डिटेल में आपको पढ़ना है। ये इधर मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ, आपको पूरा डिटेल में सर्च आउट करके पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि दूसरा है कि पंप का अरेंजमेंट, पंप का अरेंजमेंट कैसे रहता है, तो पैरेलल रहता है, सीरीज़ में रहता है। Pumps के स्पेयर, अभी आपको कोई पंप का मेंटेनेंस करना है तो स्पेयर्स आपको पता रहेगा कि ये पार्ट को क्या बोलते हैं, तभी आप उसको मंगवा पाओगे। तो पंप के स्पेयर में आ गया गियर, वो शाफ्ट आ गया, उसका बेयरिंग्स आ गया, बेयरिंग हाउसिंग आ गया, इम्पेलर, ये सब पंप के स्पेयर हो गए। तो इसके रिलेटेड आपको प्रिपरेशन करना पड़ेगा। दूसरा क्या है कि पंप में एक इम्पोर्टेंट रहता है कि सीलिंग अरेंजमेंट। आप पंप में कोई भी लिक्विड ट्रांसफ़र कर रहे हो तो वो लीकेज हो जाएगा, उसके लिए सीलिंग अरेंजमेंट रहता है, gland packing and mechanical seal. Mechanical seal में भी अलग अलग टाइप की मैकेनिकल सील और अरेंजमेंट रहती है और ग्लैंड पैकिंग में भी अलग अलग मटेरियल का पैकिंग रहता है, तो ये भी आपको डिटेल में देखना पड़ेगा।
तो ये पंप का टॉपिक इधर ख़त्म हो गया। अब दूसरा टॉपिक है Tank/vessel. तो इसका यूज़ क्या है? तो टैंक और वेसल का क्या है कि मटेरियल स्टोरेज करने के लिए, जो रॉ मटेरियल है उसको स्टोरेज करने के लिए ये यूज़ होता है। अभी टैंक में भी काफ़ी अलग अलग डिज़ाइन रहता है कि फ्लैट बॉटम रहता है और फ्लैट टॉप रहता है, फ्लैट बॉटम और कॉनिकल टॉप रहता है, बॉटम और टॉप डिस एंड रहता है, जैकेट रहता है, नॉन जैकेट रहता है। काफ़ी सारे टैंक में जैकेट भी रहता है। और डिफरेंट टाइप की टैंक्स आती है, जैसे कि एम एस की, एस एस की, ग्लास लाइन, लीड लाइनिंग वाली, एच डी पी की टैंक आती है, P P F R P की टैंक आती है। और ये सब डिज़ाइन के स्टैंडर्ड के हिसाब से बनाई होती है। उसका जो वैक्यूम और प्रेशर रेटिंग के हिसाब से डिज़ाइन किया रहता है कि वैक्यूम में भी विस्टैंड होगी और छः के जी प्रेशर में भी विस्टैंड होगी। आपकी प्रेशर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको डिज़ाइन किया जा सकता है। तो ये रहा आपका टैंक और वेसल का डिटेल। अभी हम देखेंगे Reactor. तो Reactor क्यों यूज़ होता है इंडस्ट्री में? तो Reactor जो कुछ भी केमिकल है उसको मिक्सिंग करके रिएक्शन करने के लिए Reactor यूज़ होता है। तो Reactor में भी अलग अलग टाइप के Reactor रहते हैं, M S reactor, S S reactor, glass line reactor, lead line reactor, और अलग अलग का एस एस के ऊपर भी अलग अलग उसके जो इनकोनल है, हैस्टल है, वो सब मटेरियल के भी Reactor आते हैं। अभी Reactor के अंदर के पार्ट्स में देखे जाएंगे तो एजिटेटर भी अलग अलग टाइप के एजिटेटर होते हैं। Reactor में भी सीलिंग के लिए अलग अलग मैकेनिकल सील के अरेंजमेंट रहता है और मैकेनिकल सील का अलग अलग प्लान रहता है। Reactor के ऊपर डिफरेंट टाइप के गियर बॉक्स रहते हैं और Reactor के अंदर बफेल, थर्मोवेल, डीप पाइप, ये सब भी Reactor में इंस्टॉल रहता है। तो उसका क्या पर्पज़ है और किसके लिए ये इंस्टॉल किया रहता है वो आपको तैयारी करना पड़ेगा और ये डिटेल में भी आपको ये टॉपिक सर्च आउट करके रेडी करना पड़ेगा। अभी दूसरा टॉपिक है पाइपिंग। अभी आप chemical industries में जाओगे तो कोई भी मटेरियल ट्रांसफ़र करना है तो पाइपिंग के बिना तो ये होने वाला पॉसिबल नहीं है। तो पाइपिंग में भी अलग अलग टाइप का मटेरियल रहता है, S S pipe, M S pipe, M S P T I P, M S H D P, P P R C, P P F R P. अभी ये आपने मटेरियल देखा तो आपको डिटेल में देखना है कि ये सब मटेरियल कौन सी एप्लीकेशन में यूज़ होता है, जैसे कि M S P T I P कब यूज़ होगा, P P F R P कब यूज़ होगा, पी पी आर सी कब यूज़ होगा। तो ये सब आपको डिटेल में देखना पड़ेगा। जैसे वैसे ही पाइप जो रहता है उसका भी डिज़ाइन स्टैंडर्ड रहता है और पाइप भी अलग अलग प्रोसेस से मैन्युफैक्चरिंग होते हैं, जैसे कि ई आर डब्ल्यू, सीमलेस, और पाइप का थिकनेस पाइप शेड्यूल के हिसाब से जाना जाता है। और पाइप का आपका प्रिपरेशन भी रहता है कि भाई एंड कैसा रखना है, बीवेल एंड रखना है कि प्लेन एंड रखना है। तो ये सब पाइप का डिज़ाइन हो गया है। तो इसको भी आप डिटेल में पढ़ो और कौन कौन सी पाइपिंग स्टैंडर्ड है वो सब आपको टॉपिक देखना पड़ेगा। अभी दूसरा है कि पाइप फिटिंग। अभी आपने देखा होगा पाइप के अंदर fittings रहता है, जैसे कि फ्लेंज, तो अलग अलग टाइप की फ्लेंज आती है, ब्लाइंड्स आते हैं। फ्लेंज के भी स्टैंडर्ड है, जैसे कि आपका प्रेशर रेटिंग ज़्यादा रहेगा तो उसके हिसाब से डेढ़ सौ क्लास, तीन सौ क्लास, छः सौ क्लास, अलग अलग क्लास के पाइपिंग रहते हैं। एल्बो रहता है, socket weld elbow, butt weld elbow, threaded elbow, T रहता है, इक्वल टी, अनइक्वल टी, ये सब पाइपिंग के अलग अलग स्टैंडर्ड के हिसाब से मैन्युफैक्चर होते हैं। ये सब का डिज़ाइन और डायमेंशन भी फिक्स रहता है, तो ये सब भी आपको देखना पड़ेगा। और दूसरा क्या है कि पाइप के छोटे छोटे कनेक्शन करने के लिए निप्पल, हेक्स निप्पल, कपलिंग, तो ये सब निप्पल क्या रहता है, हेक्स कपलिंग क्या रहता है, हेक्स निप्पल क्या रहता है, वो सबको भी आपको डिटेल में देखना होगा। तो ये आपका पाइप का fittings का भी टॉपिक इधर हो गया। ये आपको पूरा डिटेल में देखोगे तभी आपको सब कुछ स्टैंडर्ड पता चलेगा। अभी आ गया वाल एनआरवी। अभी आपको पाइप कोई भी आइसोलेशन करना है तो वाल यूज़ होगा। तो वाल में भी अलग अलग टाइप है, जैसे कि बॉल वाल है, गेट वाल है, बटरफ्लाई वाल है, पिस्टन वाल है, नीडल वाल है, ग्लोब वाल है। तो ये सब का कौन सी सर्विस में और कौन सी एप्लीकेशन में कौन सा वाल लगाने का है वो आपको डिटेल में देखना पड़ेगा। उसका भी मटेरियल कंस्ट्रक्शन अलग अलग रहता है और वाल का डिज़ाइन भी अलग रहता है कि भाई जो वाल का रहता है वो सिंगल पीस में है कि डबल पीस, थ्री पीस, ऐसे अलग अलग रिक्वायरमेंट रहती है। तो उसके हिसाब से वाल डिज़ाइन करते हैं। और वाल का कनेक्शन जैसे कि फ्लेंज एंड फ्लेंज वाली लाइन में लगाना है तो फ्लेंज एंड वाला आएगा, छोटी लाइन में लगाना है तो थ्रेड एंड वाला वाल आएगा। तो वाल का भी अलग अलग अरेंजमेंट रहता है और वाल का डिज़ाइन भी आपको देखना पड़ेगा। दूसरे काफ़ी सारे वाल रहता है, प्लग वाल, एन आर वी रहता है, नॉन रिटर्न वाल, उसका क्या यूज़ है वो सब आपको देखना पड़ेगा। दूसरा है Gasket. तो ये सब पाइपिंग में आपको सीलिंग करने के लिए Gasket यूज़ होता है। तो Gasket भी अलग अलग मटेरियल के यूज़ होते हैं और अलग अलग एप्लीकेशन में Gasket यूज़ होते हैं। तो टाइप्स ऑफ Gasket, उसमें क्या है कि अलग अलग टाइप के Gasket रहते हैं, जैसे कि ring gasket, spiral one gasket और material of gasket. Material gasket में अलग अलग मटेरियल का रहता है, तो वो सब आपको डिटेल में देखना पड़ेगा। Nutbolt, Nutbolt भी अलग अलग टाइप के रहते हैं। एम एस का Nutbolt, जी आई का Nutbolt और उसका ग्रेड रहता है, मतलब कि कौन से ग्रेड का आपको Nutbolt यूज़ करना है, वो ग्रेड आपका कितने प्रेशर रेटिंग है और कितने टॉर्क से आपको टाइट करना है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये सब Nutbolt Gasket का हो गया, जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है chemical industries का।
अभी इंसुलेशन, अभी कोई भी chemical Industries में हीटिंग और कूलिंग वो सब प्रोसेस रहते हैं तो एनवायरनमेंट के लिए और अच्छा Heat exchanger के लिए इंसुलेशन इंस्टॉल किया जाता है। तो इंसुलेशन दो टाइप के होते हैं, हॉट इंसुलेशन और कोल्ड इंसुलेशन। तो हॉट इंसुलेशन में कौन सा मटेरियल यूज़ होता है, उसकी थिकनेस कितनी रखनी है, और कोल्ड इंसुलेशन में कौन सा मटेरियल यूज़ होता है, तो वो आपको सर्च आउट करके डिटेल ले लेने का है कि आ, कौन सा मटेरियल यूज़ होता है और उसके हिसाब से आपको पूरा डिटेल प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो ये हो गया एक इंसुलेशन का पार्ट हो गया। अभी हो गया cooling tower. Cooling tower भी हर इंडस्ट्री में रहता है, तो cooling tower भी अलग अलग टाइप के रहते हैं, अलग अलग मटेरियल के रहते हैं। Natural draft cooling tower, force draft cooling tower, induce type cooling tower. Cooling tower का वाटर बीटर वाटर पैरामीटर आपको मेंटेन करना पड़ता है। उसके वाटर पैरामीटर मेंटेन नहीं करो तो cooling tower आपका डैमेज हो सकता है। और cooling tower का वाटर ट्रीटमेंट भी रहता है, तो वो सब आपको देखना पड़ेगा कि कौन सी वाटर ट्रीटमेंट से क्या फ़ायदा होता है, क्या बेनिफिट है, स्केलिंग रिमूवल करने के लिए कौन सा केमिकल ट्रीटमेंट करना है, वो सब आपको वाटर पैरामीटर के हिसाब से मिल जाएगा। तो ये सब भी आपको डिटेल में देख लेना है। अभी हो गया Heat exchanger कंडेंसर। तो Heat exchanger कंडेंसर का यूज़ क्या होता है, तो भाई कोई भी वेपर है या तो कोई भी मीडिया को आपको हॉट करना है या तो कूल डाउन करना है, तो उसके लिए Heat exchanger करने के लिए Heat exchanger यूज़ होता है। तो उसमें भी अलग अलग टाइप के Heat exchanger रहते हैं, जैसे कि U type bundle, fix tube bundle, silent tube type, U type, वो अलग अलग टाइप के Heat exchanger रहता है। कन उसका भी डिज़ाइन रहता है और उसका भी अलग अलग मटेरियल रहता है। ग्रेफाइट का condenser, glass condenser, S S M S, तो वो ग्लास कंडेंसर कहाँ यूज़ होता है, ग्रेफाइट कंडेंसर कहाँ यूज़ होता है, वो सब आपको डिटेल में देखना पड़ेगा। तो ये सब टॉपिक आप रेडी करोगे तो आप इंटरव्यू में अच्छा सा परफॉर्मेंस कर पाओगे। Thank you so much.